ITHAS KE PANNO से इस कार्यक्रम का आधार संकलन है। विश्वसनीयता के लिए संदर्भ ग्रंथ का संपर्क करें। नमस्कार, आइए स्वागत है आपका लोकप्रिय कार्यक्रम ITHAS KE PANNO में। आए, देखें, सुने, सोचे, समझे और मनन करें क्या कुछ हुआ आज के दिन ITHAS KE PANNO में, क्योंकि आप तो जानते ही हैं इतिहास हमेशा अपने आप को दोहराता है।
दिनांक 15 दिसंबर सन 1803 सन 1803 में मेलघाट का गाविलगढ़ किला अंग्रेजों ने जीता। सन 1876 में रविवार को अमरावती कापूस बाजार बंद रखने के प्रस्ताव को पारित किया गया। सन 1877 में अमरावती कापूस बाजार इसके दरोगा को प्रति माह 20 रुपए पगार निश्चित करने का ठहराव किया गया। सन अठारह में अमरावती में बांसुरी के निर्माण करने वाले दादा साहेब आसरकर इनका जन्म हुआ। सन 1926 में अमरावती के प्रभात टॉकीज में चिपड़ूनकर शास्त्री इनका प्रवचन आयोजित हुआ। सन 1927 में अमरावती के प्रसिद्ध वकील भाऊ साहेब दुर्रानी इनका निधन हुआ। सन उन्नीस में अमरावती में कवि सम्मेलन आयोजित हुआ, जिसमें काका हाथरसी, देवराज दिनेश, ललित श्रीवास्तव, नीरज, दिनकर सोनवलकर ये कवि उपस्थित थे। सन 1966 में मिकी माउस के निर्माता वॉल्ट डिज्नी इनका निधन हुआ। सन 1975 में अमरावती में सिंडिकेट बैंक की स्थापना की गई। सन 1916 में फ्रांस ने प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी को हराया। सन 1950 में सरदार वल्लभ भाई पटेल इनका आज ही के दिन निधन हुआ। सन 1905 में मानव वंश शास्त्री इरावली कर्वे इनका जन्म हुआ। सन 1830 में नागपुर के भोसले ने ओडिशा प्रांत अंग्रेजों को दिया। सन 1832 में आईफेल टावर के निर्माता गुस्तेव आईफेल इनका जन्म हुआ। सन अठारह में मुंबई विक्टोरिया गार्डन में म्यूजियम स्थापित किया गया। सन 1950 में पायलट इंदरलाल रॉय इनका निधन हुआ। सन 1803 में गाविलगढ़ की लड़ाई में सरदार बेनी सिंह ये मृत हुआ। साथ ही कर्नल केनी मारा गया। इनकी कब्र अचलपुर के म्यूनिसिपालिटी के पीछे बनाई गई है। सन 1911 में नई दिल्ली का शिलारोपण रानी मैरी और पंचम जॉर्ज द्वारा किया गया।
सन 1932 में टी एन शेषन इनका जन्म हुआ। सन सत्रह में छत्रपति शाहूजी महाराज इनका निधन हुआ। सन 1985 में शिव सागर राम गुलाम जो मॉरिशस के थे, इनका निधन हुआ। सन 1935 में गायिका उषा मंगेशकर इनका जन्म हुआ। सन 1840 में नेपोलियन को पेरिस में दफनाया गया। सन उन्नीस में एशियाई गेम्स के कबड्डी में भारत को सुवर्ण पदक प्राप्त हुआ। सन 1970 में वेनेरा सात शुक्र ग्रह पर उतरा। सन 1927 में प्रताप चौक अमरावती में शिवनाथ बाबू सेठ इनकी सभा आयोजित हुई। सन 1944 में गुजराती मासिक सफारी इसके संपादक नरेंद्र विजय इनका जन्म हुआ।